कमलनाथ का मिशन विंध्य। कल Madhya Pradesh के मुख्य पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ विंध्य दौरे पे थे। रीवा में उनकी मनगवा में सभा हुई, बूथ लेवल पर, सेक्टर लेवल पर बैठकें हुई। 2018 के परिणाम जो थे वो किसी से छुपे नहीं थे। कमलनाथ कल मिशन 2023 को लेकर मनगवा दौरे पे थे, बूथ लेवल पर बैठकें हुई, सेक्टर लेवल पर बैठकें हुई। मिशन एक ही था 2023 का विधानसभा चुनाव, क्योंकि जिस तरह 2018 के परिणाम थे वो किसी से छिपे नहीं हैं। कई बार नेताओं के द्वारा ये भी कहा गया कि जो सरकार गिरी कांग्रेस की, उसमें विंध्य के अपेक्षा के अनुरूप परिणाम ना आना एक बहुत बड़ा कारण था। लेकिन क्या 2023 के चुनाव में परिणाम उस स्तर के हो पाएंगे जो Madhya Pradesh के सरकार बनाने में कांग्रेस को आगे ले जाएंगे? इस विषय पे आज हम बात करने के लिए बैठे हैं, हमारे साथ अमित मिश्रा जी हैं। मैं पहला सवाल तो ये चाहूँगा कि विंध्य की सबसे बड़ी जो समस्या है, अक्सर देखा जाता है गुटबाजी। विंध्य में गुटबाजी के कारण कई जगहों पर समस्याएं देखने को मिलती हैं। क्या कांग्रेस उस स्तर से बाहर निकल पाएगी?
देखिए, सबसे बड़ा जो प्रश्न है जैसे गुटबाजी का, Madhya Pradesh स्तर पर भी तमाम क्षेत्रीय क्षत्रप हैं और ज्योतिरादित्य सिंधिया के कांग्रेस छोड़ने के बाद ये बार बार कहा जा रहा था कि अब वैसी चीज़ें नहीं हैं, लेकिन अभी जो परिस्थितियां हैं, कई बार ये चर्चा पब्लिक डोमेन में भी आती है कि दिग्विजय सिंह और कमलनाथ के बीच जो मनमुटाव है, या ये कहा जाए कि कुछ तो चीज़ें हैं। अब अगर Madhya Pradesh के विंध्य क्षेत्र की बात की जाए तो 2018 में जब पूरे प्रदेश में वक्त है बदलाव की बात हो रही थी, तब विंध्य ने बीजेपी के पक्ष में जिस तरह की वोटिंग की, जिस तरह का मैंडेट दिया और जिस तरह से सीटें ये हारे, कांग्रेस के लोग हारे, वो कई बार उनकी तमाम उन पॉलिसीज़ पर भी सवाल खड़े होते हैं और ये आपसी सामंजस्य, गुटबाजी, ये सारे फैक्टर्स कहीं ना कहीं निकलकर सामने आते हैं। तेईस में बड़ी चुनौती क्या है? ग्राउंड जीरो में जाकर लोगों को घर से निकालना, लोगों से मतलब कांग्रेस के वर्कर को निकालना, एक्टिवेट करना, ये तमाम बड़ी चुनौतियां हैं। 18 में सरकार बनी, 19 और 20 तक में क्या स्थिति हुई सबके सामने है, पब्लिक भी समझ रही है। अब जब 2022 में कमलनाथ एक बार फिर से रिवाइव करने की कोशिश कर रहे हैं, उनकी कोशिश है कि जहां जहां पर हम बहुत कमज़ोर हुए, चाहे बात रविदास जयंती पर सागर में एक बड़े प्रोग्राम की हो, उसके बाद विंध्य में कल जो मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने जो जनसभा की, ये तमाम चीज़ें उन लोगों को चार्ज करने के लिए बूथ, मंडल, मंडलम, सेक्टर, इन तमाम चीज़ों में ज़्यादा से ज़्यादा सदस्यता हो पाए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़ा जाए, तो शायद हम तेईस में उस स्थिति में होंगे। लेकिन अभी वो चीज़ें इस तरह से दिखती नहीं हैं, क्योंकि अभी भी जो तमाम लूप होल्स हैं, जो गैप्स हैं कांग्रेस में, बीएसपी का मैंडेट कहाँ जाएगा, ये तमाम क्वेश्चन खड़े होते हैं। तो चीज़ें अभी बहुत कठिन दिखती हैं। और कल जो सभा हुई, जिस तरह की बातें हुई, जिस तरह का घटनाक्रम वहाँ हुआ, जिस तरह वहाँ से सीधे सीधे टारगेट किया गया पीएम मोदी और प्रदेश के मुख्यमंत्री पर तमाम सवाल किए गए, लोगों को जो उनका उनके पार्टी के मूल कार्यकर्ता हैं उनको निकाल के लाना अभी भी वो उनके लिए एक बड़ी चुनौती है। और तेईस में कैसे इन चीज़ों को कर पाएंगे, ये अभी भी उनके लिए एक बड़ा और यक्ष प्रश्न बना हुआ है।
क्योंकि दिग्विजय सिंह ने कल कहा कि गुटबाजी कम करो, एक कार्यक्रम में उन्होंने कहा कि गुटबाजी कम करो, नहीं हम 2023 का चुनाव हार जाएंगे और इसमें कमलनाथ भी कुछ नहीं कर पाएंगे।
हम्म।
इसके कई तरह के मायने निकाले जा रहे हैं कि जैसे प्रदेश अध्यक्ष की बात आ रही है, तो क्या इसके मायने हो सकते हैं?
देखिए, सीधी सी बात है कि देश भर में कांग्रेस की क्या स्थिति है ये किसी से छिपा नहीं है। छत्तीसगढ़ में एक अलग संग्राम चल रहा है कांग्रेस में, Madhya Pradesh के हालात सामने हैं। कांग्रेस का एक बहुत बड़ा धड़ा, वैचारिक रूप से जो जुड़ा हुआ धड़ा है, वो चुनाव की मांग कर रहा था। राष्ट्रीय नेतृत्व से लेकर प्रदेश, जिला, तमाम जगह एक बड़े मूलभूत परिवर्तन की बात कर रहा था। लेकिन हुआ क्या, अभी भी चीजें उसी तरह से चल रही। उत्तर प्रदेश में कांग्रेस का क्या होगा, Madhya Pradesh में जो स्थिति है, बीजेपी जिस तरह की चीजें कहती है कई बार तो लगता है कि इसके पीछे के क्या तर्क हैं। किसी भी समय, किसी एक दौर में उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ा राजनीतिक दल कांग्रेस पार्टी, स्थितियां क्या हुई, आज क्या हो गया? बंगाल में सरकार रही, अब क्या परिस्थितियां हैं? असम उदाहरण है, ठीक है, पंजाब में अभी आपकी सरकार है, लेकिन जिस तरह से लोग निकल रहे हैं या जिस तरह से बार बार नेशनल लीडरशिप के सामने ये क्वेश्चन जा रहा है कि अब बहुत बड़े रिफॉर्म्स करने होंगे, क्या वो रिफॉर्म्स कर पा रहे हैं, इस पर भी सवाल खड़े हो रहे हैं। क्यों नहीं कर पा रहे हैं, ये उनका इंटरनल मसला है। लेकिन इससे क्या हो रहा है कि पब्लिक डोमेन की जो चीजें हैं वो अगर प्रभावित हो रही हैं तो फिर जनता भी ये सोचेगी कि अपोजिशन अगर हमारी लड़ाई मजबूती से नहीं लड़ रहा है तो हमें क्या करना चाहिए, हमें क्या किसी तीसरे ऑप्शन की ओर सोचना चाहिए। तो ये जो Madhya Pradesh, अब जैसे दिग्विजय सिंह के जिस बयान की आप बात कर रहे हैं, उन्होंने कार्यकर्ताओं को कहा है कि ये सब बंद करिए, नहीं तेईस में भी कुछ नहीं हो पाएगा। अगर विंध्य इस तरह का परिणाम नहीं देता या विंध्य से सपोज वक्त बदलाव की बात की जा रही थी, तो अगर बीस सीटें विंध्य से आ जाती तो शायद ये परिस्थितियां इस तरह की नहीं होती। तो अभी चुनौतियां बहुत बड़ी हैं।
विंध्य में जैसे रीवा में एक जीरो होना एक बड़ी बात कि आपके एक इंटरव्यू में कमलनाथ ने कहा था कि हमें वो चीज़ें नहीं मिल पाई विंध्य से जो हमने अपेक्षाएं की थी।
हम्म।
तो क्या एट जीरो और इसके बाद सतना की सीटें नहीं मिल पाई, सीधी में भी उतना खरा नहीं उतर पाई जितनी अपेक्षा कांग्रेस कर रही थी विंध्य में, तो क्या इतने पीछे होने के बाद क्या आगे आ पाएगी? जिस तरह का परिणाम देखे गए 2018 के विधानसभा चुनाव में, 23 में क्या लगता है कि क्या इसमें कितना सुधार हो सकता है?
कांग्रेस Madhya Pradesh में जिस मोड में अभी है उसको ये सोचना होगा कि वो कितने रिफॉर्म्स कर पा रही है।
ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी की ओर से डेट्स एक तरह से अनाउंस हो चुके हैं, प्रदेश अध्यक्ष का नए चयन होना है, तमाम कमेटियां भंग होंगी, सारी चीजें इसी साल हैं। 2022 में चूंकि उनके संगठन का इंटरनल इलेक्शन है, इस इलेक्शन में क्या परिस्थितियां होंगी? रीवा आठ शून्य, सतना में किसी भी तरह से दो सीटें मिली, ये सब कुछ सामने है। सीधी में भी प्रदर्शन कैसा रहा। अब ये जिम्मेदारी जब एक वर्चुअल प्रेस कॉन्फ्रेंस में मैंने कमलनाथ जी से ये सवाल पूछा था कि सवाल जो खड़े होते हैं वो खड़े होते हैं कि एक बड़े रिफॉर्म की बात होती है, ये बड़ा रिफॉर्म क्या? सवाल तो ये भी खड़े होते हैं, बार बार सत्ता पक्ष ये सवाल पूछता है कि एक व्यक्ति कितने पद, एक व्यक्ति के पास कितनी जिम्मेदारियां, एक व्यक्ति के आ, क्या सारी चीजों के लिए फिट है, लीडर अपोजिशन, स्टेट प्रेसिडेंट, ये दो दो जिम्मेदारियां पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ निभा रहे हैं। अब इस पर भी लगातार ये बहस होती थी स्टेट लेवल पर कि अब बदल बदलाव होगा और नेता प्रतिपक्ष की जिम्मेदारी किसी और को दे दी जाएगी, लेकिन उसमें भी पार्टी में दो मत हैं। एक व्यक्ति के जाने के बाद यह हुआ था कि अब धीरे धीरे करके चीजें सामान्य हो जाएंगी, लेकिन नहीं, अभी भी क्षेत्रीय क्षत्रप उसी ताकत के साथ हैं। अब बीएसपी फैक्टर की बार बार बात होती है, वो किस तरह से होगा ये भी आगे देखना होगा। लेकिन अभी जो परिस्थितियां हैं, अगर बड़े रिफॉर्म्स नहीं कर पाए तो शायद कहीं ऐसा नहीं हो कि उतने इंप्रूवमेंट्स नहीं हो पाएंगे और फिर उसका नुकसान उनकी पार्टी को उठाना पड़ेगा।
संगठन में बदलाव की बहुत तेजी से इस समय बात हो रही है, जैसे जिस तरह कहा जा रहा है कि अगस्त तक प्रदेश अध्यक्ष बदल दिए जाएंगे, तो क्या बदलाव कितना असरदार होगा Madhya Pradesh कांग्रेस के लिए ये?
देखिए, बदलाव किस स्तर का होगा, प्रदेश अध्यक्ष बदलने की बात है, लेकिन इस बीच ये बहुत महत्वपूर्ण है कि अगला चुनाव हम किसके नेतृत्व में लड़ने जा रहे हैं। अभी तक चीजें स्पष्ट हैं, सबके सामने है कि कमलनाथ Madhya Pradesh नहीं छोड़ना चाह रहे थे और अगला चुनाव उनके नेतृत्व में ही लड़ा जाएगा। उनके नेतृत्व में लड़ा जाएगा मतलब अगर संगठन के चुनाव हो रहे हैं और सारे कोऑर्डिनेशन ठीक है तो मतलब वो स्टेट प्रेसिडेंट बने रहेंगे। अगर वो स्टेट प्रेसिडेंट नहीं बने रहते तो किसके नेतृत्व में लड़ना लड़ने जाएंगे, कौन प्रदेश अध्यक्ष बनने जा रहा है, और फिर कमलनाथ क्या होंगे, इलेक्शन कैंपेन कमेटी के हेड होंगे क्या, मुख्यमंत्री का चेहरा तो वो रहेंगे ही, क्योंकि तमाम तेईस में वो चीज़ें बहुत तेज़ी से ले जाई जाएंगी कि हम जब आ, कम समय तक ही सरकार में थे हमने ये चीज़ें की और हमें मतलब गलत तरीके से हटाया गया, तब वो क्या परिस्थितियां निर्मित कर पाएंगे, कैसे चंबल से लेकर, देखिए अभी जिस क्षेत्र को मतलब सिंधिया जी जिस क्षेत्र से आते हैं सबको लेके गए, बाई इलेक्शन के रिजल्ट आपके सामने हैं। उसके बाद जो उपचुनाव हुए उसमें भी क्या परिणाम हुए, एक रैगांव की सीट आपने जीती, लेकिन कुछ परंपरागत सीटें जो आपकी थी वो आप हार गए हैं।
तो बार बार जो सवाल ये खड़ा होता है कि कितने दिन पीसीसी में बैठ के किस तरह की चीजें कर पा रहे हैं, कितना हम लोगों को कितना संगठन से जोड़ पाएंगे, उनके जो पार्टी के मूल वर्कर हैं, उसके बाद ये सब चीजें निर्धारित हो पाएंगी, तब जाकर शायद कुछ बड़ा कर पाएं। क्योंकि अब चूंकि टारगेट 2023 और मुद्दे बहुत बड़े हैं, Madhya Pradesh के जो बड़े मुद्दे हैं उन पर कितना कॉन्क्रीट काम कर पाएंगे, ये एक बड़ा मसला है।
सबसे बड़ा सवाल पैराशूट लैंडिंग की बात होती है। राहुल गांधी ने भोपाल में कहा था कि Madhya Pradesh या यहाँ कांग्रेस में अब पैराशूट लैंडिंग नहीं होगी, लेकिन इसके बाद भी देखा गया कि तमाम पैराशूट लैंडिंग हुई, नए नेता आए और उनको टिकट दी गई, चुनाव लड़े, लेकिन और उसका ये भी परिणाम भी देखा गया कि उतने बेहतर परिणाम नहीं आ पाए। तो पैराशूट लैंडिंग जिस तरह रोकने की बात हो रही, 2023 में ये फैक्ट कितना आगे होगा, क्योंकि 2023 में क्या पैराशूट लैंडिंग नहीं होगी कांग्रेस में?
ये बातें हैं बस, ये बातें इसलिए हैं क्योंकि अगर आपका राष्ट्रीय अध्यक्ष ये कह रहा है, 2018 में जब राहुल गांधी भोपाल के दौरे पर थे, भोपाल में एक बड़ी जनसभा को संबोधित किया, तो उन्होंने कहा कि पैराशूट लैंडिंग नहीं होगी हमारी पार्टी में, पार्टी के मूल कार्यकर्ता को टिकट दी जाएगी। इस बात पर इतना फोर्स दिया था उन्होंने कि जो लोग कई सालों से टिकट के लिए अप्रोच कर रहे थे वो आश्वस्त थे, वो पार्टी के फेवर में काम कर रहे थे। फिर आप रीवा का ही उदाहरण देख लीजिए, तीन तीन टिकट, विंध्य में तमाम उदाहरण देखिए, Madhya Pradesh स्तर पर उदाहरण देखिए। इसका जो मैसेज था वो मैसेज बहुत गलत हुआ।
क्या हार का कारण पैराशूट लैंडिंग को कहा जा सकता
हो सकता है अगर एक किसी भी पार्टी में, सिर्फ कांग्रेस की बात नहीं कर रहा हूं, बीजेपी की भी बात कर रहा हूं, अगर इस तरह की परिस्थितियां एकदम से बनती हैं तो सबसे महत्वपूर्ण होता है कि जिन लोगों को साइड करके, जिन पैराशूट्स को आप उतार रहे हैं जनता के बीच में, जिनको रोका है, उनसे कितना संवाद किया गया। बीजेपी में यह होता है कि अगर किसी भी सीट पे, जैसे अभी बाई इलेक्शन देख लीजिए, बाई इलेक्शन में बहुत सारे ऐसे लोग थे जिनकी सीट थी, सिंधिया जी के समर्थन में जो लोग गए, इस्तीफा दिया, वो वहां से लड़ रहे थे, लेकिन एक एक आदमी को जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने समझाया, क्या कांग्रेस वो काम कर पाई? क्या कांग्रेस भविष्य में वो काम कर पाएगी? अभी प्रताप भानु शर्मा रीवा के संगठन प्रभारी हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने, मैंने उनसे सवाल पूछा तो उन्होंने कहा कि पैराशूट लैंडिंग अब नहीं होगी। इसका क्या प्रमाण है कि नहीं होगी? और अगर होगी, किसी को आप लड़ाएंगे तो आप अपने पार्टी वर्कर को जो इतने दिन से काम कर रहा है उसको कैसे संतुष्ट कर पाएंगे? और ये सब कुछ करता है संगठन। संगठन कितना कर पाएगा? क्योंकि संगठन की ताकत बीजेपी ने हर बार दिखाई है, चाहे वो तीन हो, आठ हो, तेरह हो, अठारह हो। भाई वक्त है बदलाव का जब की जब बात होती है तो जब एंटी गवर्नमेंट वेव होती है तो ऐसा अनुमान लगाया जाता है, जैसे छत्तीसगढ़ में एंटी गवर्नमेंट वेव थी तो सीटें कितनी मिली? नब्बे विधानसभा सीटें हैं, साठ पैंसठ इस तरह सीटें मिली। यहाँ एंटी गवर्नमेंट वेव थी और आप 114 बहुमत की बस बिल्कुल आसपास निर्दलीय और दूसरे दलों से समर्थन लेकर सरकार बना रहे हैं, ये कैसी एंटी वेव है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आपके कमिटमेंट्स, फिर आप अपने पार्टी के वर्कर्स को जो एग्रेसिव हैं, इलेक्शन लड़ना चाहते हैं, लड़ जाते हैं, डैमेज करते हैं, उनको कैसे समझा पाए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
बीएसपी का एक बहुत बड़ा वोट बैंक, क्योंकि Madhya Pradesh में कहा जाता है कि बीएसपी का, लेकिन वो जो वोट बैंक है वो कहीं ना कहीं बीजेपी के साथ कन्वर्ट हुआ है। हम्म। लेकिन कांग्रेस लगातार लगी हुई है कि बीएसपी के उस वोट बैंक को हम अपने साथ लाएं, हम्म। लेकिन कितना सफल हो रही है कांग्रेस अपने 2023 के लक्ष्य को लेकर?
आपने बहुत बड़ी बात की कि बीएसपी का एक बहुत बड़ा वोट बैंक बीजेपी के साथ एसोसिएट हो रहा है। मैं अभी कुछ दिन पहले एक डिबेट देख रहा था जिसमें Madhya Pradesh कांग्रेस के प्रवक्ता राजेंद्र शर्मा जी कह रहे थे कि बीएसपी का जो वोट है वो बीजेपी की ओर चला गया, कांग्रेस के वोट बढ़े, हार का कारण वो भी बना। पहले बीएसपी Madhya Pradesh के विंध्य क्षेत्र में और चंबल क्षेत्र में बहुत गेन करती थी, बुंदेलखंड का बेल्ट भी देखिए। इस बार बीएसपी का जो स्टेटस रहा रीवा में, विंध्य में, वो बहुत डाउन रहा। वो डाउन होने से कांग्रेस, मतलब इस पॉइंट पे भी कांग्रेस कितना काम कर पा रही है, ये बड़ा सवाल है कि अगर ऐसी परिस्थितियां हैं, बीएसपी का वोट पूरी तरह से अगर स्विंग कर गया बीजेपी में, तो आपकी हार। आप अपने वोट को कितना बढ़ा पाए? आपको वोट तो बहुत मिले ना, आपको हर विधानसभा में वोट अच्छे मिले, पर उसको कन्वर्ट आप नहीं कर पाए। जहां आप आठ हजार से हारे, जहां दस हजार से हारे, क्यों हारे? वहां वहां बीएसपी के वोट की शिफ्टिंग हुई। 2014 से ये ट्रेंड चल रहा है, उत्तर प्रदेश में भी यही हालात हैं। उसको आप कैसे मैनेज करेंगे, उसको कैसे अपनी ओर स्विंग कर पाएंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और बीएसपी बहुत बड़ा फैक्टर है। अगर अगले चुनाव में जब आप जाएंगे और फिर से यही परिस्थितियां हुई, तो मान लिया जाए कि विंध्य में तीस सीटों में फिर से बीजेपी चौबीस पच्चीस में, या बहुत हुआ तो बीस में, या बहुत हुआ तो अठारह में, फिर आप कहां हैं, आपका संगठन कहां है? तमाम नेता जो बहुजन समाज पार्टी छोड़कर कांग्रेस में शामिल हुए, वो कितने वोट लेकर आए, इसका भी मूल्यांकन करिए। एक नेता क्षेत्र में प्रभाव की बात करता है, किसी भी राजनीतिक दल का हो, जब वो पार्टी छोड़कर, बीएसपी के जैसे लीडर की बात कर रहा हूं कि बीएसपी के लीडर्स छोड़कर कांग्रेस में आए, उनके विधानसभा का भी स्टेटस देखिए, वो कितनी शिफ्टिंग करा के आए, कितने लोगों को कन्वर्ट करा के आए। वोट मांगना, किसी राजनीतिक दल में रहते हुए वोट ले लेना और वोट को शिफ्ट करा देना, दोनों अलग पहलू हैं। आज बहुत सारे बीएसपी से आए हुए लीडर्स टिकट मांग रहे हैं, आप टिकट देंगे क्या उनको? और अगर देंगे तो आपकी पार्टी में जो कार्यकर्ता इतने साल से काम कर रहा है वो क्या करेगा? बगावत करेगा? अगर वो बगावत करेगा तो उसको समझाने के लिए, उसको संतुष्ट करने के लिए आपके पास क्या है? आठ शून्य Madhya Pradesh में सरकार रीवा का प्रतिनिधित्व, Madhya Pradesh में सरकार विंध्य का प्रतिनिधित्व, सतना का प्रतिनिधित्व, सीधी का प्रतिनिधित्व। प्रभारी मंत्री थे लखन घनघोरिया, मैंने कई बार उनसे प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह सवाल पूछा कि यहाँ के मुद्दे क्यों छोटे हो गए, विधानसभा तक नहीं पहुंच पाए, बोले किसी ने यहाँ के लोगों ने जनप्रतिनिधि चुन के नहीं दिया। तो आप तो पालक मंत्री थे, उठा लेना था, यहाँ के बहुत बड़े बड़े इश्यूज थे, समदड़िया का इशू सबसे बड़ा था, यहां से जो चुनाव लड़े वो कितनी बात की उसके बाद रीवा के लोगों को ये मॉडल नहीं पसंद था, ये उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह दिया जो यहां से चुनाव लड़ चुके हैं। तो रीवा के लोगों को जो मॉडल पसंद है वो वही करने लगेंगे, विंध्य के लोगों को जो मॉडल पसंद है वो उसी दिशा में चले जाएंगे। तो ये रिफॉर्म्स की बात होती है और बड़े और टफ डिसीजंस की बात होती है, और आप कितना ले पाएंगे।
एक सवाल ये बनता है कि जिस तरह देखा जाता है कि हर पार्टी में डैमेज, लेकिन डैमेज कंट्रोल कितना हो पाता है?
हम्म। हम्म।
कांग्रेस बीजेपी की अपेक्षा डैमेज कंट्रोल करने में क्या पीछे रह जाती है?
हमेशा।
बीजेपी ज़्यादा अग्रेसिव होकर और आगे आकर अपने डैमेज को कंट्रोल करती है, इसके परिणाम ही होते हैं कि कई बार उसको फ़ायदे होते हैं, लेकिन कांग्रेस क्या इसमें पीछे है 2023 के चुनाव को देखते हुए?
देखिए, डैमेज कंट्रोल बीजेपी ने एक बहुत अच्छे प्रबंधन को भी लोगों को बताया है। राजनीतिक दल कहते हैं ना कि कांग्रेस भी बहुत सारी चीज़ें सीखती है। दीपक बावरिया यहाँ के प्रभारी थे Madhya Pradesh के, वो उनके बहुत सारे फॉर्मूले पर फॉर्मूले अप्लाई करते हुए अपनी पार्टी में भी अप्लाई करते थे। डैमेज कंट्रोल कैसे संभालना है, परिस्थितियां बिगड़ चुकी हैं, और अगर आपने ये कह के छोड़ दिया कि अरे ठीक है देख लेंगे, तो वो भी देख लेते हैं। चुनावों में यही होता है ना। लेकिन बीजेपी आगे रहती है कि अगर यहाँ पर इस सीट में किसी को दिक्कत है, किसी का टिकट कटा है, तो उसको समझा ले जाना, उसको फिर बाद में मोबिलाइज करना, उसको संगठन से जोड़ना, उसको राजनीतिक नियुक्ति में कोई लाभ दिलाना, तमाम चीज़ें की जाती हैं।
Madhya Pradesh से लगा हुआ उत्तर प्रदेश में चुनाव चल रहे हैं। अखिलेश यादव समाजवादी पार्टी में बहुत अग्रेसिव होकर चुनाव लड़ रहे हैं, बीजेपी भी लड़ रही है, लेकिन जिस तरह के परिणाम देखें देखने को मिल सकते हैं तो ये लोग मान रहे हैं कि अखिलेश यादव आगे हैं। तो क्या Madhya Pradesh के, उत्तर प्रदेश के परिणामों से Madhya Pradesh में असर पड़ेगा इसका?
उत्तर प्रदेश के परिणामों का असर देश भर की राजनीति में पड़ेगा, लोकसभा चुनावों पे पड़ेगा और उसके बाद आगे आने वाले समय में डायमेंशंस बदलेंगे। यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल ये है कि वहाँ से चूंकि इतनी बड़ी संख्या है, वहाँ से वहाँ के विधानसभा चुनाव लोकसभा को इंडिकेट करते हैं, लोकसभा से देश की राजनीति तय होती है। Madhya Pradesh के कोर इश्यूज क्या हैं, मुख्य मुद्दे क्या हैं, उसमें विपक्ष कितना लड़ पा रहा है, जमीन पर कितना संघर्ष हो पा रहा है, कितनी लाठियां खाई है, बहुत सारे सवाल होते हैं। जनता ये देखना चाहती है। प्रबंधन से कुछ नहीं होता ना, प्रबंधन बिल्कुल अच्छी चीज है, बहुत अच्छे प्रबंधन से आप चुनाव को लड़िए, मैनेज करिए। जनता के बीच जब जाइए तो जनहित के वो मुद्दे कहां खड़े हैं, बेरोजगारी, अपराध, हत्या, लूट, बढ़ती हुई महंगाई, ये सब बड़े मुद्दे हैं, करंट इश्यूज हैं, पेट्रोल डीजल के दाम, मतलब आप उदाहरण देते हैं कि प्याज की माला पहन के बीजेपी के लोग घूम रहे थे, आप कितने स्तर तक, कितने दिन तक किसी चीज को कर पा रहे हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण है। Madhya Pradesh के कोर इश्यूज पर कितनी लड़ाई होगी ये 2023 निर्धारित करेगा, लेकिन उसके पहले आपको ये निर्धारित करना होगा कि इन मुद्दों को लेकर हम जनता के बीच में सतत बने रहेंगे, रिलीफ की बात करेंगे। मुझे याद है शिवराज सिंह चौहान जब सरकार नहीं थी रीवा में आए थे, यहाँ के खेतों में घुसे हुए थे, लाइन मैं काटूंगा चढ़ के, यहाँ जो सभा हुई थी, आप एग्रेशन देखिए, कांग्रेस का एग्रेशन कहाँ पे है? ये सवाल वो लोग खुद अपने लीडर से भी पूछ सकते हैं। कितनी लड़ाई जमीन पे उतरकर, आमरण अनशन, जनहित आंदोलन, तमाम चीजें, कितनी चीजें, ऊपर से किस तरह के निर्देश, किस तरह के आदेश, कैसे इलेक्शन में जाएंगे, फ्रंटल ऑर्गेनाइजेशन क्या कर रहे हैं, तमाम सहयोगी संगठन जो हैं वो क्या कर रहे हैं, ये सब कुछ आप बीजेपी का जो लोग देख चुके हैं, बूथ मैनेजमेंट पे जो वो काम कर रहे हैं उसका फॉर्मेट देखिए, मैन टू मैन कनेक्ट करने की जो कवायद है, आप अपने किस अप्रोच से ऐसे जोड़ पाएंगे, ये बड़ा सवाल है कांग्रेस के लिए।
जो 2023 के प्रमुख मुद्दे कांग्रेस के पास क्या होंगे?
कांग्रेस के पास महंगाई, बेरोजगारी, Madhya Pradesh में बेहता बेहताशा बढ़ते अपराध, Madhya Pradesh में सरकारी भर्तियों के इंतजार में युवा, Madhya Pradesh में आउटसोर्स कर्मचारियों का एक बड़ा मसला, ये भी अब उठकर आएगा। पीसी शर्मा ने पिछले दिनों उस पर किया है। तमाम अलग अलग जगह अलग अलग रीजन में लोग प्रोटेस्ट के लिए आगे आ रहे हैं। पेट्रोल डीजल के बढ़ते दाम, आप इसे केंद्र से नहीं जोड़ सकते, राज्य सरकार अपने एंड से कितना कर पा रही है। फिर दूसरा, गुटबाजी का इधर आरोप लगता है, बीजेपी में जो चीजें जिस तरह से चल रही हैं उस पर आप कितना काउंटर कर पा रहे हैं, यह भी देखना बहुत महत्वपूर्ण होगा।
तो अब देखना होगा कि 2023 में कांग्रेस किन मुद्दों को लेकर जनता के पास पहुंच पाती है और वो मुद्दे जनता तक कितना प्रभावित कर पाते हैं, ये देखना होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।